Hello everyone, welcome to Stock Money Makers MCX YouTube channel. आज हम बात करेंगे तीन स्क्रिप्ट के बारे में आने वाले वीक के लिए, जिसमें से एक होगा NATURAL GAS और दूसरा होगा गोल्ड का और तीसरा CRUDEOIL फ्यूचर्स का। तो ये तीन स्क्रिप्ट के बारे में MCX में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। वीकली टेक्निकल लेवल्स हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप स्टॉक मनी मेकर्स के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे कोई भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आप जाते हो तो आपको फ्री टेलीग्राम चैनल लिंक मिल जाएगी MCX और इक्विटी की। उसका बेनिफिट ये है, टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे आपको डेली बेसिस पे कुछ कॉल्स हमारे मिलते रहेंगे, प्राइम कॉल्स हम वहाँ पे शेयर करते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। और अगर आपको प्राइम मेंबरशिप चाहिए तो आपको बस हमारे रेफरेंस में अकाउंट ओपन करना होगा एलिस ब्लू में, आपको लाइफ टाइम फ्री कॉल्स मिलते रहेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे कि हम जो तीन स्क्रिप्ट डिस्कस करने वाले हैं उसके सारे के टाइम फ्रेम हम टू आवर्स का रख रहे हैं और फिबोनाची रिट्रेसमेंट हम डिस्कस करने वाले हैं। ये तीनों चार्ट्स में अगर आप देखोगे तो कॉमन एक ही चीज़ है, वो है टू आवर्स का टाइम फ्रेम और फिबोनाची रिट्रेसमेंट। दूसरी चीज़ मैं आपको ये बोलना चाहता हूँ कि हमारे ट्रेडर्स जो कॉल्स आपको प्रोवाइड करते हैं वो डिफरेंट प्राइस एक्शन के ऊपर करते हैं और यहाँ पे हम उसमें से एक चीज़ के ऊपर डिस्कस करें, वो है फिबोनाची रिट्रेसमेंट। और इससे आप खुद से एनालिसिस कर सकते हो कि कैसे कौन से टाइम पे कॉल्स, मतलब कौन सी लेवल्स पे आपको एंट्री और एग्जिट करना चाहिए। आप देख सकते हो यहाँ पे NATURAL GAS के बारे में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे। तो NATURAL GAS में अगर आप देखोगे तो फ्राइडे के दिन NATURAL GAS में बहुत ही ज़्यादा मूवमेंट था। अराउंड दो दो घंटे में आप देखोगे तो चार से सात रुपये का मूवमेंट था। बहुत ही ज़्यादा खतरनाक मूवमेंट NATURAL GAS में देखने मिला है। और NATURAL GAS का जो फ्यूचर का क्लोजिंग है वो 206.2 का है, 205.1 उसका नियर टर्म सपोर्ट लेवल है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक करता है तो 201 तक की डाउनफॉल आपको देखने मिल सकती है, 201 यानी कि चार रुपए की डाउनफॉल आपको इजीली देखने मिल सकती है। लेकिन मेन चीज़ क्या हुआ, फ्राइडे को आप देख सकते हो ये कैंडल 205 के नीचे उसने क्लोज दिया, लेकिन द वेरी नेक्स्ट कैंडल जो सेकंड कैंडल था उसने फटाक से एक स्पाइक दिया अप टू 209 का। तो NATURAL GAS बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल हो चुका था फ्राइडे के दिन। लेकिन मेरे ख्याल से अगर मंडे और आने वाले वीक में NATURAL GAS में आपको इतनी वॉलेटिलिटी नहीं मिलेगी, आपको वन साइड ट्रेंड देखने मिलेगा, या तो अप साइड या तो डाउन साइड। और अप साइड में NATURAL GAS को आपको बाय करना है अबाउट 207। आप 207.9 के ऊपर NATURAL GAS में बाइंग कर सकते हो क्योंकि 0.78% का रिट्रेसमेंट लेवल है। ये लेवल के ऊपर आप NATURAL GAS को आने वाले वीक में इंट्राडे में और पोजिशनली आपको बाई करना हो तो 207.9 के ऊपर बाई कीजिए। स्टॉप लॉस आपका 205.1 का रहेगा और टारगेट आपका रहेगा 210.6 और 215 का टारगेट। ये दो टारगेट अपसाइड टारगेट्स रहेंगे अबाउट 207.9 के। और अगर डाउन साइड में बात करता हूँ NATURAL GAS में तो डाउन साइड आपका चालू होगा 205 के नीचे। अगर 205 के नीचे 30 मिनट या 1 आवर का टाइम फ्रेम क्लोजिंग दे रहा है 205 के नीचे, आप सेल कर दीजिए NATURAL GAS को।
आपका जो फर्स्ट टारगेट रहेगा वो 201.7 रहेगा और सेकंड टारगेट आपका 197.4 रहेगा। ये मंडे, ट्यूसडे और आने वाले वीक के लिए, पूरे वीक के लिए ये टेक्निकल लेवल्स आप NATURAL GAS में यूज़ कर सकते हो। फॉर सपोज अगर मंडे को NATURAL GAS ना 207.9 के ऊपर जाता है ना 205 के नीचे जाता है, वो यही रेंज में घूमता है, तो ये टेक्निकल लेवल्स आप ट्यूसडे के दिन में भी यूज़ कर सकते हो। अब हम बात करेंगे गोल्ड के बारे में। तो NATURAL GAS के टेक्निकल लेवल्स आने वाले वीक के लिए हमने डिस्कस कर लिए। अब हम गोल्ड के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। गोल्ड में अगर आप देखोगे तो गोल्ड 0.50% के रिट्रेसमेंट लेवल के नीचे ट्रेड कर रहा है और जब तक गोल्ड ये, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेवल है 0.50% का, जब तक गोल्ड ये लेवल के नीचे ट्रेड कर रहा है मैं आपको एक भी बाइंग कॉल गोल्ड में सजेस्ट नहीं करूंगा, ना ही पोजिशनली ना ही इंट्राडे। बहुत ही ज़्यादा रिस्की हो जाएगा इंट्राडे। जितना हो सके उतना आप सेल साइड अगर एंट्री लो तो अच्छा है। सेल ऑन राइज की स्ट्रेटेजी आप गोल्ड में यूज़ कर सकते हो जब तक 0.50% के ऊपर नहीं जाता है। आप देख सकते हो गोल्ड ने जो क्लोजिंग दी है वो फ्राइडे को 0.38% के ऊपर दी है, 50,464 के ऊपर उसने क्लोजिंग दी है। तो 50,464 आपका एक नियर टर्म सपोर्ट लेवल है आने वाले वीक के लिए। अगर मंडे को आपको गोल्ड मिल रहा है अराउंड 50,400 के आसपास मिल रहा है, यानी कि 50,464 के नीचे अगर आपका गोल्ड जाता है 30 मिनट या 1 आवर के टाइम फ्रेम पे, आप उसको सेल कर सकते हो। आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो यहाँ से 250 पॉइंट का रहेगा। अगर गोल्ड आप 50,460 पे सेल कर रहे हो तो यहाँ से 250 पॉइंट आपका 50,710 आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। और टारगेट आपके लिए ओपन है अप टू 50,000, यानी कि गोल्ड यहाँ से 400 से 500 पॉइंट आराम से गिर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और अगर अपसाइड की बात करते हैं तो 0.50% यानी कि 50,837 का ये जो लेवल है, ये लेवल के ऊपर आप गोल्ड बाय कर सकते हो। आपको 300 से 700 पॉइंट की रैली इजीली मिल सकती है। 300 से 700 में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि 50,837 के ऊपर जो टारगेट है वो 0.61% का फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टारगेट है, जो कि 51,211 है। तो ऑलमोस्ट 350 पॉइंट की रैली आप यहाँ पे पकड़ सकते हो ऊपर के साइड। और सेकेंड जो टारगेट है वो आप देख सकते हो 500 पॉइंट का है, 550 पॉइंट के आसपास का टारगेट है 0.78% का। तो वो अपसाइड रैली तभी पॉसिबल है जब 0.50 यानी कि 50,800 के ऊपर जब गोल्ड क्रॉस करता है और 30 मिनट का अगर वो सस्टेन कर रहा है तो ये आपको ऊपर की रैली देखने मिलेगी, वरना गोल्ड बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव है और उसको आप सेल ऑन राइस की स्ट्रेटेजी यूज़ करके 50,600, 50,700 पे शॉर्ट करके काम कर सकते हो। सौ डेढ़ सौ पॉइंट आपको आसानी से इसमें मिल जाएंगे गोल्ड में। अब हम बात करेंगे CRUDEOIL के बारे में। उससे पहले मैं आपको एक और बार रिमाइंडर देता हूँ, स्टॉक मनी मेकर्स के यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे कोई भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके टेलीग्राम चैनल MCX की ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पे डेली बेसिस पे फ्री कॉल्स आपको मिलते रहेंगे। और प्राइम मेंबरशिप के लिए आपको एलिस ब्लू में हमारे रेफरेंस है अकाउंट ओपन करना होगा। हमारे रेफरेंस लिंक आपको हमारे कोई भी वीडियो के नीचे मिल जाएगी। ओके, अब हम बात करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो कि CRUDEOIL फ्यूचर्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो CRUDEOIL फ्यूचर्स में भी हमें फ्राइडे के दिन बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने मिली है, लेकिन हमने हमारे प्राइम मेंबर्स को तीन बार एक्चुअली बाय कॉल दिए और तीनों बार आ, बहुत ही बड़ी रैली ऊपर के साइड देखने मिली। आप देख सकते हो यहाँ पे कि बहुत बड़ा स्पाइक ऊपर के साइड देखने मिला है। 3027 का हाई मार के वो वहाँ से गिर गया। और 3027 अगर आप देखोगे स्टॉक मनी मेकर्स के यूट्यूब चैनल पे, तो हमने पाँच दिन पहले भी सेम लेवल्स के साथ वीडियो बनाया था और आज भी सेम लेवल्स के साथ ही वीडियो बना रहे और उसके बेनिफिट बहुत ज़्यादा आपको मिलने वाला है आने वाले वीक में। 0.50% यानी 3018 अगर आप देखोगे तो फ्राइडे के दिन भी CRUDEOIL का जो क्लोजिंग था वो टू ट्रिपल नाइन का था। जिस दिन 3018 के ऊपर CRUDEOIL ने क्लोज दे दिया, 3018 से लेके 3027 के ऊपर, तो आपको जो टारगेट है अपसाइड टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 3089 का, जो कि 0.61% का रिट्रेसमेंट लेवल है। और आप दूसरा टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हो 3191 का, जो 0.78% है। चार्ट को देख के मुझे ये क्लियरली लग रहा है कि ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस पे ट्रेड कर रहा है। ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल 3018 से लेके 3027 का CRUDEOIL का बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है। अगर उसने इसके ऊपर दो घंटे के चार्ट पे अगर ब्रेकआउट दे दिया तो जो टारगेट आप अपसाइड एक्सपेक्ट कर सकते हो वो आराम से डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट के टारगेट आप CRUDEOIL में ऊपर के साइड एक्सपेक्ट कर सकते हो। लेकिन डाउन साइड अगर हम देखें तो डाउन साइड आपका चालू हो जाता है 3018 के नीचे। 3018 के नीचे CRUDEOIL मेरे लिए वीक है, तो 20-30 पॉइंट की स्टॉप लॉस से आप सेल कर सकते हो। जो टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो डाउन साइड, पहला टारगेट आप 2946 का एक्सपेक्ट करोगे, 0.38% का रिट्रेसमेंट लेवल है इसीलिए। और अगर ये लेवल भी टू आवर के टाइम फ्रेम पे ब्रेक कर देता है तो सेकंड टारगेट आपका रहेगा 2858 का। तो ये डाउन साइड टेक्निकल लेवल्स है और अपसाइड टेक्निकल लेवल्स हमने आपको CRUDEOIL के बता दिए आने वाले वीक के लिए। और इंट्राडे लाइव कॉल्स अगर आपको चाहिए तो आपको बस हमारे रेफरेंस में एलिस ब्लू में अकाउंट ओपन करना होगा और स्टॉक मनी मेकर्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और फ्री टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। आपको लाइव इंट्राडे कॉल्स वहाँ पे मिल जाएंगे। Thank you, have a nice day.